तो कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत ही कुशल मंगल हूँ। आज मैं आपको कुछ ऐसी छोटी छोटी सी बातें बताऊंगी जो कि आपके कंसीव करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। सबसे पहले आप अपने मन में एक सवाल पूछ लीजिए कि क्या आपको रियल मायने में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है? ऑब्वियस सी बात है कि स्ट्रेस होगा। अगर आप कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं और कंसीव नहीं हो रहा है तो उसकी अलग स्ट्रेस, और साथ ही साथ अगर आपके माइंड में एक चीज़ आती भी है कि मेडिकल हेल्प लेना चाहिए तो खर्चों की बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको कब डॉक्टर से मिलने की आवश्यकता है और कब आवश्यकता नहीं है। अगर मान लीजिए कि आपको दो से तीन महीने, चार महीने हुए हैं और आप ट्राई कर रहे हैं और कंसीव नहीं हो रहा है तो आपको हताश निराश होने की ज़रूरत नहीं है, इतना समय नॉर्मली लग जाता है। लेकिन अगर आपको मान लीजिए कि आठ महीने, दस महीने हो गए हैं, फिर भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक साल तक अगर आप नेचुरली ट्राई कर रहे हैं और कंसीव हो जाता है तो वेल एंड गुड, लेकिन एक साल के बाद अगर आप स्टिल कोशिश कर रहे हैं तो आपको मेडिकल हेल्प लेने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। अब दूसरी कंडीशन क्या होती है कि बहुत सारे ऐसे कपल होते हैं जिनकी एज का जो फैक्टर है वो भी बहुत बड़ा मैटर करता है। अगर 35 ईयर प्लस अगर आपकी एज चल रही है और आपको कंसीव करते ट्राई करते हुए सिर्फ छः महीने ही हुए हैं तो छः महीने के बाद ही आपको डॉक्टर से विजिट ज़रूर करना चाहिए। खर्चों की टेंशन आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, क्योंकि कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ों के ही हिसाब से आपकी ट्रीटमेंट हो जाती है। बहुत ज़रूरी नहीं है कि आपको सीधे एकदम बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़े, एकदम आईवीएफ ही कराना पड़े या आईयूआई ही कराना पड़े। पहले बेसिक आप टेस्ट कराइए, टेस्ट के हिसाब से आपको पता चलेगा कि कौन सी चीज़ें आपके कमी है या कौन सी चीज़ों की बढ़ोतरी है। तो उसको नॉर्मलाइज करने के लिए डॉक्टर्स आपको हेल्प करेंगी, दवाइयाँ देंगी, जिससे कि आप बिल्कुल परफेक्टली ठीक हो जाएगा। और कंसीव करते हुए अगर आपने ट्राई कर रहे हैं तो उस दौरान में आपका कंसीव भी हो जाएगा। तो आपको फर्टाइल डेज का ध्यान रखना ज़रूरी है और साथ ही साथ आपकी पीरियड की साइकिल कैसी चल रही है, पीरियड की साइकिल को रेगुलर करने के लिए भी मैंने वीडियोस डाले हैं, तो उन सब का आप यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं इन वीडियोस को, और जो भी टिप्स मैं बताती हूँ उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आज एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये भी देना चाहूँगी कि आपके मन में जब ये सवाल आता है कि जब हमने मान लीजिए कि कंसीव करना चाहा और एक महीने के अंदर हो जाए और आपको कुछ सम, समथिंग कुछ अगर प्रॉब्लम है तो वो आपको एक महीने में कंसीव नहीं होगा। आपकी बॉडी को हीलिंग करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हीलिंग की बात करूं तो आपकी ओवुलेशन का जो टाइम होता है, जो महिलाओं का, वो बहुत इंपॉर्टेंट फेज होता है, क्योंकि ओवुलेशन का मतलब होता है कि आपके शरीर में अंडे बन रहे हैं, अंडे रिलीज हो रहे हैं, लेकिन उन अंडों की क्वालिटी क्या अच्छी है, पूरी तरह से वो परिपक्व हो पाते हैं, फर्टिलाइजेशन के लिए क्या वो रेडी हो पाते हैं, इन सब का बात का ध्यान आपको ज़रूर रखना चाहिए।
अब होता क्या है कि जब अगर आप कंसीव करने के बारे में सोचते हैं और आपके अंडे की क्वालिटी अच्छी नहीं होती है तो आपका कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है। अगर इन केस अगर कंसीव हो भी जाए तो अच्छी प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। तो आपकी प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाने के लिए महिलाओं के शरीर में जो बन रहा अंडा है उनकी हेल्थ बहुत अच्छी होनी चाहिए। लेकिन अंडा बनने की जो प्रोसेस है वो तीन महीने पहले से शुरू होती है। मतलब अगर मंथली साइकिल की बात की जाए तो फर्स्ट डे आपका पीरियड जब आता है तो आप ये ना सोचें कि पीरियड आ गया और आपका अंडा रिलीज हो गया। अंडा जो नेक्स्ट जो अंडा होता है वो पकना शुरू होता है, लेकिन उसकी फॉर्मेशन तीन महीने पहले से होती है। तो अगर आप अपनी बॉडी में बेसिक न्यूट्रिएंट की कमी नहीं होने दीजिएगा तो अंडे की क्वालिटी भी अच्छी बनी रहेगी। इसका मतलब है कि खान पान पर आपको विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर अंडे की क्वालिटी को बढ़ाने की अगर मैं बात करूं तो आपको प्रोटीन युक्त चीज़ों को ज़रूर शामिल करना चाहिए। प्रोटीन बिल्डिंग ब्लॉक्स होती हैं, इसमें जो एमिनो एसिड्स होते हैं वो आपके रिपेयरमेंट का काम करते हैं। अगर आपको कहीं पर भी आपके अंडे में कुछ गड़बड़ी आ रही है तो उसको परफेक्ट करने के लिए आपको डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना चाहिए, अच्छी प्रोटीन का स्रोत लेना चाहिए जिससे कि आपकी बॉडी में किसी तरह की प्रोटीन की कमी ना हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि अगर आप ट्राई कर रहे हैं तो ट्राई करते समय आपको तीन से चार महीने पहले फोलिक एसिड की भी गोलियां ज़रूरी होती है जिसको आपको लेना चाहिए। फोलिक एसिड की गोलियां आपके लिए इतनी बेनिफिशियल है क्योंकि अगर प्रेगनेंसी रुकती है और बच्चे में कुछ बर्थ डिफेक्ट आते हैं तो बहुत सारे बर्थ डिफेक्ट का कारण होता है फोलिक एसिड की कमी होना। इसलिए आपने देखा होगा कि जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होती है doctor सबसे पहले आपको फोलिक एसिड प्रिस्क्राइब करते हैं और अगर आप कंसीव करना चाहते हैं तो उसके चार महीने पाँच महीने पहले से ही आपको फोलिक एसिड की दवाइयाँ दी जाती हैं। इससे अंडे की क्वालिटी बहुत अच्छी बनती है, उनमें हीलिंग आती है और आपके baby conceive करने के लिए ये ज़रूरी होता है। तो इन सारी बातों का ध्यान रखें। और थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि अपनी बॉडी का लचीलापन आपको मेंटेन करना है। अब हमारे जो भी ऑर्गन होते हैं उनको बहुत ज़्यादा सिटिंग या बहुत ज़्यादा अगर आप लेटते हैं, बहुत ज़्यादा आराम पसंद करते हैं, खाने के वक्त बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक आप खाते हैं, वो सब आदतों को आपको छोड़ना चाहिए। और जितना आप अपनी बॉडी की एक्सरसाइज अच्छी तरह से करते हैं उतना आपकी बॉडी एक्टिव होती है और बहुत सारे जो टॉक्सिन्स होते हैं जो कि आपके यूट्रस में जमा हो रहे हैं, आपके लीवर में जमा हो रहे हैं, वो सबको धीरे धीरे करके वो रिलीज होती है। अब मान लीजिए कि आपकी जो, आपकी जो नसें होती हैं उसमें अगर कुछ गंदगी जमा हो रही है कोलेस्ट्रॉल के रूप में या एनीथिंग, अगर आप बहुत ज़्यादा सिटिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, जैसे खाने का असर बहुत ज़्यादा नहीं होता है जितना आपके स्टिल या फिर बैठने या आराम करने का बुरा असर पड़ता है। अगर किसी व्यक्ति ने अगर कुछ मीठा खा लिया या फिर अगर कोई भी ऐसी नॉनवेज वाली भी चीज़ें खा ली, लेकिन उनकी जो लाइफ स्टाइल है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो वो चीज़ें उनके लिए परेशानी क्रिएट नहीं करेंगी। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा आराम पसंद करते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा कभी लगता है कि मैं लेट जाऊं, मुझे थका थका सा फील हो रहा है, तो सबसे पहले आप आयरन की डिफिशियंसी अपने बॉडी में चेक कराएं।
कहीं अगर आप एनीमिक हैं, अगर आपके शरीर में एनीमिया की कमी है, उसके वजह से भी आपको थकान महसूस होती है, तो अपने बॉडी को जितना आप एक्टिव बनाइएगा उतना अच्छी तरह से ऑर्गन्स भी आपके काम करेंगे, क्योंकि ब्लड का सप्लाई अच्छा होगा। अब आपके नसों में जो भी गंदगी जमा है, अगर आप एक्टिव हैं तो वो एक्टिवनेस के कारण क्या होती हैं कि नसें भी खुलती हैं और सारे ऑर्गन में अच्छी तरह से ब्लड का सप्लाई होता है। तो उसी तरह से आपके रिप्रोडक्टिव अंगों में भी अच्छे से अगर ब्लड का सप्लाई होगा तो प्रेगनेंसी रुकने के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं। तो इन सारी बातों का आपको ध्यान रखना है। और फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि पानी के इंटेक को आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। अब आपके शरीर में पानी की कमी है, वो धीरे-धीरे आपका यूरिन ही बता देगा। आपकी यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क होगा या बहुत ज़्यादा स्मेल आएगा, तो पानी की क्वांटिटी आपको सही रखनी है, क्योंकि 70% जो हमारी बॉडी के जो ऑर्गन्स होते हैं वो पानी से बने हुए होते हैं। तो अगर आप पानी का सेवन करते हैं तो पानी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है आपकी पूरी बॉडी की फंक्शनिंग के लिए। तो चाहे वो आपका लीवर हो, चाहे वो आपका हार्ट हो, चाहे आपकी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ही क्यों ना हो, अगर प्रॉपर मात्रा में पानी दीजिएगा, यानी 2 से 3 लीटर पानी आपको जनरली पीना चाहिए। हो सके तो गुनगुना पानी पीना शुरू कर दे। गुनगुना पानी पीना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, लेकिन जनरल केसेस में आपके लिए इतना उसको आप नहीं कर पाइएगा, तो आप नॉर्मल ही पानी कम से कम 2 से 3 लीटर ज़रूर पीना शुरू कर दें। और last but not the least, चाहे आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हो, आपको कभी भी स्ट्रेस नहीं लेना है। आसपास के लोग आपको बहुत सारी बातें बताएंगे, बहुत सारे ताने भी मारेंगे कि इतने साल हो गए शादी को, इतने महीने हो गए शादी को, लेकिन फिर भी इसको कंसीव नहीं हो रहा है। और यकीन मानिए दोस्तों, हमारा जो समाज है वो मेल पर्सन को कभी भी दोषी नहीं ठहराता है, बल्कि फीमेल ही किसी भी चीज़ की अगर कोई भी गलती होती है तो फीमेल ही उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदार होती है। तो एक कान से सुनिए और दूसरे कान से निकाल दीजिए, क्योंकि उनकी बातों में कोई भी बेस नहीं है। आपको इन सारी बातों का ध्यान बिल्कुल नहीं करना है। आपको बस ये सोचना है कि मेरा ईश्वर मुझे मेरी संतान ज़रूर नवाजेगा, अच्छी औलाद नवाजेगा। बस यही पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आपको सुबह में जगना है और रात में सोते हुए भी सारे तानों को भूल के, सारे झगड़ों को भूल के आपको बस यही सोचना है कि मेरे घर में एक नन्हा मुन्ना बच्चा आ गया है और मैं बहुत खुश हूँ। इस तरह से सोच के अगर आप सोइएगा, जितना आप अपने स्ट्रेस को कंट्रोल करिएगा, उतने आपके कंसीव होने के चांसेस अच्छे बनेंगे। मुझे लगता है कि इस वीडियो में मैंने बहुत ही डिटेल में आपको अच्छी बातें समझाई हैं और बाकी मेरे वीडियोस के टिप्स आपको हेल्प करेंगे। आप टाइम निकाल के प्लीज़ वीडियोस को ज़रूर देखा करिए और धीरे-धीरे उनको फॉलो करिए। कुछ ऐसे टिप मैं नहीं बताती हूँ जो कि आपको बहुत ज़्यादा मार्केट से लाना है या उसकी जुगाड़ करनी है। आपको किचन में ही ऐसी ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी जिसका अगर आप इस्तेमाल करते हैं उससे भी बहुत आसानी से आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं। तो मेरे वीडियोस को एक बार गो थ्रू करिए और मेरे वीडियोस को पूरी पूरी ज़रूर देखिए और बाकी लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करिए। हो सकता है कि आपकी अच्छी नीयत किसी और को भी लग जाए और वही अच्छी नीयत आपके साथ भी अच्छा करके जाए। इसलिए अच्छी नीयत का जो फल होता है हमेशा अच्छा होता है और ऊपर वाला आपकी ज़रूर सुनेगा। इसी दुआ के साथ और इसी कामना के साथ आज की वीडियो एंड करती हूँ। Thank you so much for watching Twins My World.